इस टाइम पे इंडिया की दौड़े लग चुकी है और इंडिया को काफ़ी टेंशन है, क्योंकि बांग्लादेश ने एक बड़ी तादाद में पाकिस्तान से मिलिट्री इक्विपमेंट की ऑर्डर दे दी है। पाकिस्तान से सारा एमिनेशन का सामान बांग्लादेश को मौसूल होने वाला है कुछ ही दिनों में। वैसे बांग्लादेश इससे पहले भी पाकिस्तान से बहुत सारी चीज़ें इंपोर्ट कर चुका है और खास करके मिलिट्री का सामान। आज इंडियन मीडिया बात करे कि इंडिया के लिए टेंशन बनने वाली है और बढ़ने वाली है, क्योंकि बांग्लादेश ने बहुत बड़ी तादाद में एमिनेशन का सामान पाकिस्तान से ऑर्डर कर दिया है। इस बारे में आज बात करेंगे कि पाकिस्तान से ही बांग्लादेश ने क्यों ऑर्डर किया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में ऐसा क्या होने वाला है जिसकी वजह से इंडिया को इस बारे में टेंशन लगी हुई है। तो पहले रिपोर्ट देखते हैं, फिर इसके बारे में आपके साथ बात करते हैं।
दोस्तों, जिसका डर था कुछ वही होता हुआ दिख रहा है। यूएस के आशीर्वाद से बांग्लादेश और पाकिस्तान एक्सिस मजबूत होता जा रहा है। भारत को दोनों ओर से घेरने का प्रयास किया जा रहा है। अगर आप बांग्लादेश में देखें तो सीक्वेंस में कई इंडिया के लिए चिंताजनक एक्टिविटीज आपको देखने मिल रही हैं। सबसे पहले आपको मालूम है किस प्रकार से इंडिया को दोष दिया गया था जब वहां पे बाढ़ आए। अब दोस्तों कहानी आगे बढ़ रही है। सबसे पहले तो बांग्लादेश के इंटरिम गवर्नमेंट ने जमाते इस्लामी पार्टी पर बैन हटा दिया है। दोस्तों जमाते इस्लामी वो पार्टी है जो कि क्लियरली एंटी इंडिया स्टैंड रखती है। इतना ही नहीं, ये प्रो पाकिस्तान ओपनली है। कैसे है आपको मैं बताऊंगा, वो सारी चीजें देखेंगे। और ये भारत के लिए बहुत ही ज्यादा चिंताजनक है। जमाते इस्लामी वो पार्टी है जो कि बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में 1971 में पाकिस्तान का साथ दे रही थी और उसके बाद भी शोक मना रही थी कि पाकिस्तान टूट गया। दोस्तों इतना ही नहीं, एक बड़ा न्यूज आ रहा है। बांग्लादेश ने हजारों हजारों राउंड्स ऑफ म्यूनिशन का सप्लाई पाकिस्तान से मंगवाया है। दोस्तों ये ऑर्डर बहुत बड़ा है और इसके साथ पाकिस्तान और बांग्लादेश में जो एक्सेस है वो बड़ा मजबूत होता हुआ दिख रहा है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, सिर्फ न्यूज नहीं बताएंगे, आपको विद प्रूफ बताने वाला हूं कैसे भारत के लिए चिंता बढ़ने वाली है। और अब समय आ गया है जब भारत को कुछ ना कुछ कड़ा कदम उठाना पड़ेगा। न्यूज में क्या है, बांग्लादेश के इंटरिम गवर्नमेंट ने सबसे पहले तो जमाते इस्लामी पे जो बैन लगा हुआ था वो हटा दिया। दोस्तों जमाते इस्लामी पे ban under anti terrorism law लगा था। जमाते इस्लामी दोस्तों इसके मिलियंस ऑफ सपोर्टर हैं बांग्लादेश में, और सिर्फ बांग्लादेश नहीं, अगर आप देखें तो जमाते इस्लामी पूरे अगर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही आप देख लें हर जगह आपको देखने मिलेगा। जमाते इस्लामी पाकिस्तान में है, जमाते इस्लामी जम्मू कश्मीर का उनका एक फ्रंट है, वैसे ही जमाते इस्लामी से सिंपथाइजिंग ग्रुप्स इंडिया में भी आपको मिलते हैं। अब दोस्तों इनके जो मिलियंस ऑफ सपोर्टर्स हैं इनको 2013 में बांग्लादेश के हाई कोर्ट ने बैन किया था। कहा था कि ये पॉलिटिक्स में नहीं आ सकते क्योंकि इनका जो चार्टर है वो सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन के वायलेशन में है, ये क्लियरली इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट संस्था है। हसीना की सरकार ने 1 अगस्त को आउटस्टर के हसीना के जाने के बस 4 दिन पहले इसको बैन किया था, जब इन्होंने देखा कि इस्लामी छात्र शिविर का रोल है इस पूरे स्टूडेंट प्रोटेस्ट में। इस्लामी छात्र शिविर इसी जमाते इस्लामी का स्टूडेंट विंग है और उन्होंने ही पूरा ऑर्केस्ट्रेट किया जिसके द्वारा शेख हसीना को देश छोड़ के निकलना पड़ा। जमाते इस्लामी दोस्तों कोई आज की संस्था नहीं है, 1941 में अंग्रेजों ने बनाया था।
अंग्रेजों के दौर में बना था। दोस्तों, ये जब 1971 लिबरेशन वॉर हुआ बांग्लादेश का, तब ये पाकिस्तान के साइड में थे, पाकिस्तान के साइड में थे और 1971 में टूटने के बाद ये रोना गाना मचाते थे कि कैसे हमारा पाकिस्तान हाय टूट गया, इतना प्यारा पाकिस्तान टूट गया, बांग्लादेश अलग देश हो गया, ये गलत हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। दोस्तों, these are hard core Islamic fundamentalist people. इसको हम वापस आएंगे, इस न्यूज को कनेक्ट करेंगे क्योंकि एक बड़ा न्यूज इसके साथ देखने मिल रहा है। क्या हुआ है, बांग्लादेश और पाकिस्तान के जो टाइज हैं बेहद कम मजबूत होते हुए दिख रहे हैं। बांग्लादेश ने हजारों राउंड्स ऑफ एम्यूनिशन पाकिस्तान से ऑर्डर किया है। दोस्तों, थ्री ट्रांचेस में इसकी डिलीवरी होनी है सितंबर, बस कुछ दिनों में डिलीवरी स्टार्ट हो जाएगी। अब कई लोग कहेंगे कोई पहली बार थोड़ी है जो बांग्लादेश पाकिस्तान से म्यूनिशन खरीद रहा है। जी हाँ दोस्तों, पहली बार नहीं है, लेकिन इस बार जो डील है ये बहुत बड़ा है, नंबर्स हजारों में है। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से ये ऑर्डर दिया गया है। ये डिटेल्स जो मिलिट्री एक्सपोर्ट के हैं बांग्लादेश जो को जो पाकिस्तान करने वाला है, ये एक लेटर मीडिया के हाथ लगा है जिसमें पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के मैनेजिंग डायरेक्टर ने अपने अलग-अलग डिवीजन हवेलियां, संजवाल, गढ़वाल, इन सबको दिया है कि ये सारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जल्दी से प्रोडक्शन स्टार्ट करें क्योंकि हमको बस तीन महीने में हजारों हजारों राउंड्स ऑफ म्यूनिशन सप्लाई करना है। फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर से लेकर दिसंबर तक में ये सप्लाई पूरी हो जानी चाहिए। इसमें चालीस हजार राउंड है म्यूनिशन के, चालीस टन आरडीएक्स के with wax consistency so that explosive बन सके, और प्रोजेक्टाइल ऑफ हाई इंटेंसिटी उनतीस सौ इन नंबर ऑर्डर पेश किया गया है। दोस्तों 2023 में नंबर कितना था जानते हैं? बारह हजार राउंड ऑफ म्यूनिशन। तो उसकी तुलना में ये ऑर्डर कितना बड़ा है आप जरा सोच लीजिए। दोस्तों यहां पे ये अगर आप देखें तो इस प्रकार के जो आर्टिलरीज हैं इनके लिए एम्यूनिशन सप्लाई किया जा रहा है। अगर आप आर्टिलरी देखें तो ये बड़ा चिंता, बड़ी चिंता वाली बात है क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर में भी आपने देखा दोनों ही पार्टीज को किसकी कमी खल रही है, एम्यूनिशन की। किसके लिए? ये जो म्यूनिशन जाता है इन आर्टिलरीज में, इसी की कमी खल रही है। वो समझ रहे हैं वॉर सस्टेन करना है तो इसके ढेर सारे म्यूनिशन आपके पास होने चाहिए। दोस्तों यहाँ पे ये जो म्यूनिशन पाकिस्तान ने मांगा, बांग्लादेश ने मांगा है, वो 30 से 35 किलोमीटर तक फायर करने वाली आर्टिलरी गन्स में डाला जाएगा। बांग्लादेश दोस्तों तीन साइड से तो भारत से सराउंडेड है, चौथे साइड में बे ऑफ बंगाल है और एक छोटा सा बॉर्डर 271 किलोमीटर का म्यांमार से लगता है। तो इतने सारे आर्टिलरी राउंड्स बांग्लादेश किसके लिए खरीद रहा है? जाहिर सी बात है न्यू दिल्ली यही सवाल पूछेगा कि आप किसके खिलाफ ये यूज करना चाह रहे हैं। 4096 किलोमीटर आपका बॉर्डर इंडिया के साथ है, तो डेफिनेटली यहां पे जो गन पॉइंटेड है ये इंडिया के बॉर्डर पर ही होने वाला है। और आपके जो बायर भी हैं जिनसे आप खरीद भी रहे हैं वो भी एंटी इंडिया स्टैंड रखने वाले हैं। तो ये सारी चीजें खुल के सामने आ रही हैं। दोस्तों यहाँ पे पाकिस्तान और बांग्लादेश में जो करीबी है ये भी बढ़ रही है।
पिछले कुछ दिनों में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर तीन बार बांग्लादेश के चीफ एडवाइजर से मिल चुके हैं, Mohammad Yunus, acting prime minister. दोस्तों, यहाँ पे न्यूज़ ऐसा आ रहा है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश एक ट्रेड एंड डिफेंस कोऑपरेशन भी साइन करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे तस्वीर है, आप देख सकते हैं किस प्रकार से मुलाकात हुई है। मुलाकात तो क्या है, भारत के भी हाई कमिश्नर मिले हैं, लेकिन बार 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 मुलाकात हो रही है और इस प्रकार से ऑर्डर पे ऑर्डर भी जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों फ्यूचर में ट्रेड एंड डिफेंस कोऑपरेशन भी दोनों देशों के बीच में साइन हो सकता है। आप देख सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार की बात 2022 में अटलांटिक काउंसिल में आ गई थी। Revitalising Pakistan Bangladesh trade cooperation in pursuit of a free trade agreement. Atlantic Council क्या है जानते हैं दोस्तों? ये US government funded think tank है, बाई पार्टीजियन इसको सपोर्ट है और इसके ऐसे एलिगेशन है कि इसमें जो काम करने वाले डायरेक्टर्स हैं वो सीआईए से ही आते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे ऐसा भी रिपोर्ट है, कहीं न्यूज़ में आ रहा है कि अभी जो टेलीग्राम को टारगेट किया गया, इसकी कहानी भी दो महीने पहले अटलांटिक काउंसिल से ही शुरू हुई थी। ये मेजर सेंसरशिप आर्म है यूएस रिजीम का, यूएस रिजीम के लिए काम भी करता है। और ये रिपोर्ट्स आई हैं जो ट्विटर फाइल्स में आया था सामने, उससे सामने आया। इसके सिवा शेलिन बर्जर ने जो टेस्टिमनी दिया था जुडिशरी कमेटी को, उसके सामने भी एग्जैक्टली यही बात आई थी। तो अटलांटिक काउंसिल यूएस एस्टैब्लिशमेंट का एक्सटेंडेड आर्म है, तो उन्होंने ये खिचड़ी पहले से ही पकानी शुरू की थी और इस तरफ अब ये दो देश जाने वाले हैं। सवाल उठता है एंड गेम यहां पे क्या है? देखिए दोस्तों, यूएस पाकिस्तान कोऑपरेशन हुआ है सो that Bangladesh उनके साइड आ सके। अब ये बड़ा ही क्लियरली दिख रहा है। यहां पे दोस्तों शॉर्ट टर्म टारगेट था कि बे ऑफ बंगाल से चाइना को हटाया जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म टारगेट क्या होगा? इंडिया पे भी टारगेट हो सकता है। दोस्तों यहां पे जानना होगा, जियोपॉलिटिक्स में इंटेंशन मैटर नहीं करते, कैपेबिलिटी मैटर करती है। अगर आपके पास कैपेबिलिटी है तो इंटेंशन तो कभी भी बदल सकता है। अब बांग्लादेश जब पाकिस्तान के साइड चला जाएगा तो इंटेंशन आ गया है Bay of Bengal as well as India का ईस्ट एंड नॉर्थ ईस्ट को डीस्टेबल किया जाया जा सकता है, अनस्टेबल कभी भी हो सकता है। पाकिस्तानी इन्वॉल्वमेंट बांग्लादेश में जब जब हुआ है भारत के लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक रहा है। दोस्तों यहां पे आप देखिए, Centre for Land and Warfare Studies का ये पेपर है 2009 का। 2009 जब बांग्लादेश में पाकिस्तानी प्रेजेंस अपने एक्सट्रीम पर था। दोस्तों Centre for Land and Warfare Studies Indian Army को एफिलिएशन रखने वाली एक थिंक टैंक है। देखिए क्या लिख रही हैं यहां मानसी मेहरोत्रा, इसी पे लिखी हैं। मानसी जी लिख रही हैं कि बांग्लादेश का जो लंबा ट्रेडिशन रहा है कि इस्लाम का प्रैक्टिस मॉडरेशन में किया जाए, एक्सट्रीमिज्म में ना हो, ये खत्म होता गया जैसे जैसे पॉलिटिक्स में रिलीजन आता गया। बांग्लादेश में सबसे पहली बार यह हुआ जब हुसैन मोहम्मद इरशाद के रिजीम में 1982 से 1990 के बीच में इस्लाम को स्टेट रिलीजन बनाया गया। प्रेसिडेंट जिया उर रहमान 1977 से 81 के बीच में भी ये प्रोसेस स्टार्ट कर दिए थे, जब जमाते इस्लामी, वही संस्था जिसको वापस से बैन से हटाया गया है, वो जमाते इस्लामी जब उसके लीडर्स को पॉलिटिकल सपोर्ट के लिए कल्टीवेट करना स्टार्ट किया गया। दोस्तों ये इंडियन आर्मी से एफिलिएशन रखने वाली थिंक टैंक कह रही है कि ये जो लीडर्स हैं जमाते इस्लामी के, इनके ये टेररिस्ट ग्रुप्स को बांग्लादेश में फैसिलिटेट करते हैं, पनाह देते हैं, उनको एक्टिवेट करते हैं। जितनी भी सरकारें आती हैं जमात के साथ करीब होती जाती हैं और वो सभी टेररिज्म इस पूरे इलाके में फैलाते हैं। दोस्तों, बांग्लादेश में जो हुआ है, जिस प्रकार से जो यूएस बांग्लादेश पाकिस्तान एक एक्सिस बन के उभरा है, जिसमें जो वैल्यूज हैं, जैसा मोहम्मद यूसुफ ने बता दिया, वो कोई सेक्युलर वैल्यूज लेके नहीं आए हैं। जमात इस्लामी हार्ड कोर फंडामेंटलिस्ट है, उसको मजबूत कर रहे हैं, उसको वापस से खुला छोड़ रहे हैं। पाकिस्तान से मिलिट्री का ऑर्डर पे ऑर्डर आ रहा है, यानी कि कुछ बड़ा पक रहा है। दोस्तों, हमने पास्ट में देखा है जब बांग्लादेश अनस्टेबल होता है या फिर इस्लामिक हार्डलाइन की तरफ जाता है तो ये पूरे इंडिया को डिस्टेबल करते हैं। हमने देखा है किस प्रकार से भारत में ये आतंकवादी को फैसिलिटेट करते हैं, उनको पनाह देते हैं। आज भी दोस्तों, जब शेख हसीना जी ने इन आतंकवादी संगठन पर बांग्लादेश की भूमि पर रोक लगा दिया था, एक भी टेरर कैंप बांग्लादेश से ऑपरेट नहीं होता था, तब भी इतने सारे टेरर ऑर्गेनाइजेशन भारत में आज भी ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन बड़े कमजोर हैं। आप देख सकते हैं मेघालय में H N L C, G N L A है, असम में उल्फा है, एन डी एफ बी है, के एल ओ है, जे एम बी है, अरुणाचल प्रदेश में एन एस सी एन के ढेर सारे फैक्शन हैं, नागालैंड में भी एन एस सी एन के ढेर सारे फैक्शन हैं, मणिपुर में आप देखो यू एन एल एफ मिलेगा, पी एल ए का मिलेगा, के वाई के एल मिलेगा, के सी पी मिलेगा, कुकी ग्रुप्स मिलेगा, एन एस सी एन मिलेगा, त्रिपुरा में भी N L F T, A T T F, ढेर सारे आतंकवादी संगठन मिलते हैं। बाकी भारत के जो पूर्व के राज्य हैं वहां पे भी आप देखो तो कम्युनिस्ट पार्टी, सीपीआई माओइस्ट किस प्रकार से बिहार से लेके झारखंड से लेके छत्तीसगढ़, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल में एक्टिवेटेड हैं। सीपीआई माओइस्ट दोस्तों टेररिस्ट संस्था है, यहां पॉलिटिकल पार्टी वाली उसकी बात नहीं हो रही। दोस्तों ये सब बांग्लादेश से एक्टिवेट होंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। इन सब को बांग्लादेश अपना सॉइल देगा कि आप बांग्लादेश से अपने टेरर कैंप्स को फंड, यहाँ पे हम फंड कर रहे हैं, आप यहाँ पे आपको वेपन्स मिल रहा है, आप यहाँ से काम शुरू कीजिए और पूरे भारत के उत्तर, पूर्व को और पूर्वोत्तर को अनस्टेबल कीजिए। तो बहुत जरूरी है। इस वक्त तो आप ये सब नीले रंग में देख रहे हैं जो बताता है मार्जिनली अफेक्टेड, लेकिन ये मैप का लाल कब लाल रंग ले ले कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो हमको अपनी तैयारी मजबूत करनी चाहिए। उम्मीद करता हूं आपको ये एनालिसिस पसंद आया होगा। बहुत ही डिटेल्ड एनालिसिस है, सिर्फ न्यूज नहीं, उसके पीछे भी हम गए हैं, तो आप शायद इसको अप्रिशिएट करें। तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट में जरूर बताइएगा। बाकी।
इंडियन मीडिया का कहना है कि भाई बांग्लादेश जो है बहुत सारी बड़ी तादाद में इन्होंने पाकिस्तान से एमुनिशन का सामान इंपोर्ट करने की बात कर दी है और पाकिस्तान इनको बहुत जल्द ये सामान देने वाला है। वेल, मैं आप लोगों को ये बता दूं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में पहले भी डील चलती थी, पहले भी बांग्लादेश ने पाकिस्तान से फाइटर जेट भी ली है, इसके अलावा भी बहुत सारे सामान लेते थे, लेकिन पिछले दो तीन साल से सारी डील बंद थी और एक दफा फिर से ये डील स्टार्ट हुई है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में जब ये डील स्टार्ट हुई तो इंडियन लोगों के दिलों में थोड़ी सी बांग्लादेश के लिए नफरत जो है ना वो जागना स्टार्ट हो चुकी है। मैंने जिस वीडियो के ऊपर अभी रिएक्शन दिया, इसी वीडियो के मैं कमेंट्स पढ़ रहा था तो लोग कह रहे थे कि भाई आपने बांग्लादेश का सामान नहीं लेना, अगर बांग्लादेश पाकिस्तान से एमुनिशन का सामान ले सकता है तो हम बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करेंगे। इंडिया वाले कह रहे जैसे बांग्लादेश के लोगों ने इंडियन प्रोडक्ट्स का बाइकआउट किया तो हम आज हम उनके प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करने वाले हैं। आप सबको ये बात बता दूं कि बांग्लादेश के दो ही बॉर्डर लगते हैं, दो ममालिकों के साथ इनका बॉर्डर लगता है, इंडिया और इसके अलावा म्यांमार। म्यांमार तो बांग्लादेश का जानी दुश्मन है, लेकिन अगर हम इंडिया को भी देखें तो इंडिया भी इससे कम नहीं है। इंडिया भी जानबूझ करके बांग्लादेश के बॉर्डर पर हालात खराब करने की कोशिश करता है और यही वजह है जिसकी वजह से बांग्लादेश के लोगों के दिलों में इंडिया के लिए नफरत बढ़ जाती है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में यह भी बात हुई है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश में अभी डायरेक्ट फ्लाइट नहीं है तो उन डायरेक्ट फ्लाइट्स का भी अनाउंसमेंट करना है। बांग्लादेश से पाकिस्तान और पाकिस्तान से बांग्लादेश जाएगी, जिससे इंडिया को और भी टप पड़ी हुई है। इंडिया वाली इसी टेंशन में कि यार ये हो क्या गया हमारे साथ, क्योंकि इससे पहले आप लोगों ने देखा होगा कि पहले ऐसा कभी हुआ नहीं है कि, कि भाई पाकिस्तान के साथ बड़ी डील की है बांग्लादेश ने। बांग्लादेश पहले जितने भी डील्स करता था वो सीक्रेट रखता था, लेकिन इस बार उन्होंने ये डील जो है वो अनाउंस कर दिया और उन्होंने कह दिया कि भाई हम इतना इतना इक्विपमेंट बांग्लादेश जो है वो पाकिस्तान से इंपोर्ट कर रहे हैं। और यही चीज है जिसकी वजह से इंडिया को काफी टेंशन लगी हुई है कि यार ये लोग अगर इतना डील कर ले और इतनी सारी चीजें इंपोर्ट कर रहे हैं वहां से, तो ये हमारे लिए मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है, हमारी चीजें फिर हमें मतलब टेंशन में होना पड़ेगा।